उत्तर प्रदेश में आने वाली नई पुलिस भर्ती की तैयारी अगर आप भी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी, क्योंकि इस बार भर्ती प्रक्रिया में हम लोगों को बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल परीक्षा किंग में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश न्यू वैकेंसी 2021 के भर्ती प्रक्रिया में आखिर क्या बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है, वहीं जो न्यू वैकेंसी आने वाली है इसके फॉर्म हम लोगों को कब तक देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये होगा, क्या इस बार फॉर्म भरने के लिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ने वाली है? क्योंकि अभी तक जितनी भी सूचना हम लोगों को मिल रही है उसके मुताबिक तो फॉर्म डालने के लिए भी सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ने वाली है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जितने भी लोग हमारे चैनल पर वीडियो को वॉच करते हैं उनमें से 95% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं कर रखा है। सबसे पहले अगर भर्ती प्रक्रिया में होने वाले बदलाव के बारे में बात करें तो इस बार syllabus में हम लोगों को बदलाव देखने को मिल सकता है। अभी तक जितने भी एग्ज़ाम यूपी पुलिस के कंडक्ट हुए हैं उनमें सिर्फ चार सब्जेक्ट ही पूछे जाते थे, जिनमें हिंदी आती थी, सामान्य अध्ययन आता था, रीजनिंग आती थी और गणित आती थी। लेकिन इस बार कंप्यूटर के ऐड होने की हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि सरकार भी चाहती है कि पुलिस विभाग को भी मॉडर्न और कंप्यूटराइज किया जाए और इस समय पुलिस विभाग को कंप्यूटराइज करने पर सरकार बहुत ज़्यादा ध्यान भी दे रही है। आप लोगों ने खुद देखा होगा साइबर क्राइम कितना ज़्यादा बढ़ चुका है। पुलिस विभाग इस बार भर्ती प्रक्रिया में बदलाव करने वाला है कंप्यूटर के सब्जेक्ट को ऐड करके। तो जितने भी लोग यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं वो, वो अभी से कंप्यूटर सब्जेक्ट पर भी थोड़ा बहुत ध्यान दें, क्योंकि 20 नंबर तक कंप्यूटर के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, जिनका मेरिट बनाने में बहुत ज़्यादा योगदान होने वाला है। अब अगर यूपी पुलिस न्यू वैकेंसी 2021 के फॉर्म के बारे में बात करें तो अगले वर्ष चुनाव होने वाला है और जिसकी आचार संहिता जनवरी पहले सप्ताह में कभी भी लग सकती है। आचार संहिता में सिर्फ वही एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकते हैं जिनके नोटिफिकेशन आचार संहिता लगने से पहले ही जारी कर दिया जाएगा। अभी हम लोगों के पास एक महीने का पूरा पूरा वक्त बाकी है। फॉर्म निकलने के बाद बहुत ज़्यादा हम लोगों को वक्त बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। वहीं अगर एज के बारे में बात करें तो हम लोगों को एज में भी छूट देखने को मिल सकती है, क्योंकि राजस्थान में जो वैकेंसी आई थी उसमें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वालों को भी एज में छूट मिली है। प्रदेश सरकार भी इस विषय में ज़रूर सोचेगी, क्योंकि कोरोना काल में हम लोगों का बहुत ही ज़्यादा वक्त बर्बाद हो चुका है और वैकेंसी भी उत्तर प्रदेश में सही समय से नहीं आ रही हैं। तो फाइनली अगर फॉर्म अप्लाई के बारे में बात करें तो नवंबर लास्ट वीक में हम लोगों को उत्तर प्रदेश पुलिस की नई वैकेंसी फॉर्म देखने को हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे। अब अगर सबसे महत्वपूर्ण सवाल ट्रिपल सी सर्टिफिकेट के बारे में बात करें तो इस बार फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी यही है कि ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को भी मांगा जा सकता है।
क्योंकि अगर कंप्यूटर सब्जेक्ट को ऐड किया जाएगा तो फिर ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को भी नेसेसरी किया जा सकता है। ऐसे में अगर आप लोगों के पास अभी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म अप्लाई करके ट्रिपल सी सर्टिफिकेट हासिल कर लें, क्योंकि इसी साल लेखपाल की भर्ती आने वाली है, उसमें भी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को मांगा जाएगा। अगर आपके पास अभी नहीं है तो आप लोग यही कोशिश करें कि जल्दी से जल्दी किसी तरह ट्रिपल सी सर्टिफिकेट को हासिल कर लें, क्योंकि अगर वैकेंसी आने पर वहाँ पर अगर ट्रिपल सी सर्टिफिकेट मांगा गया और आप लोगों के पास नहीं होगा तो आप लोगों की जितनी भी मेहनत है वो सब मिट्टी में मिल जाएगी। बाकी ये भी हो सकता है सिर्फ कंप्यूटर सब्जेक्ट को ही syllabus में ऐड कर दिया जाए और ट्रिपल सी सर्टिफिकेट ना मांगा जाए। अब आप लोगों की इस विषय में क्या सलाह है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ट्रिपल सी सर्टिफिकेट इस बार मांगा जा सकता है या फिर नहीं मांगा जा सकता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।